हाला स्टुडेंट्स मैं डॉक्टर गजिंद पुरही तो आप देख रहें मेरा यूट्यूब चनल जहां पर मैं वीडियो अप्लोड करता हूं फॉर इंजिनेरिंग मैथमेटिक्स बीच्टिशन एक्जाम की ताहरी कर रहे हैं जहां पर हार मैथमेटिक्स पूछा जाता तो मेरा चनल आपके लिए बहुत ही है यहां जो आईटे बे यहां पर जाकर मेरे प्रीविएस डिफ्रेंचल एक्वेशन के जो वीडियो जए फस्ट और फस्ट डिग्री एं हायर ओडर डिफ्रेंचल एक्वेशन विट कॉंस्टेंट कोफिशन में सी एफ एंड पर्टिकुल का फंक्षन दे रिखा एकी पाउर एक्स इंटु वी तो यहार उसका प्याई केसे निकालते तो सुनिया पर सीधा सीधा रूल यह कि यह जो FDAS को डिनोमेटर में लेकिया यह दैन एकी पाउर एक्स को बाहर निका लिए तो जहां पर भी दी आ पर क्या जाएगा डी प्लस एक एक एक्जांपल देता हूं यहां पर हम क्या करेंगे जैसे माल लिए मारे पास को डिफरेंशिल एक्षिन दे रिखाया है डी स्क्वाइर प्लस वन इन्टु वाई इस इक्वल टू एक्स इन्टु साइन एक्स साइन टु एक्स ले लिए अगर आपको इसको पी निकाल लिए उन रहे घंगे तो क्या होगा संप्ला स्प्लाइड बायर एक्स घ्लाइड जहां पर बिटि यहांपर दी स्ट लора कि आपके घ्यार इसका निकालेगा वह इससे जिसे question दे रहे का हमारे पास d square minus 2d plus 1, तो सुन देखें इसका cf कैसे निगालेंगे, तो यह आएगा हमारे पास m square minus 2m plus 1 is equal to 0, आप देख रहे हैं, m की value हमारे पास क्या होगी, 1 and 1 होगी, तो हम जानते हैं इसका जो cf होगा, यह होगा, y is equal to c1 plus c2x e ki power x हो जाएगा, then इसका हम particular integral निकालेंगे, तो यह हम क्या करेंगे, x square e ki power 3x divided by, इसको divide करेंगे, तो हम जानते हैं यह होगा, d square minus 2d plus 1, मैं आपको बुलाए, e ki power 3x को बहार निकालेंगे, मतर्ब इसका PIE बहार निकालेंगे, मतर्ब PIE ले लेंगे, यह समझ लेंगे आप, तो x square, इस उन जहाँ पर b d है, वहाँ पर हम क्या लेखेंगे, यह पर d plus 3 हो जाएगा, का whole square minus 2, d plus 3 plus 1, एंड दन इसको simplify करेंगे, एक तरीका और हो सकता है, यह यह हो सकता है, x square e ki power 3x, और हम जानते हैं, यह होता है, हमारे पास d minus 1 का whole square, यहाँ पर क्या करेंगे, e ki power 3x को बहाँ निकालेंगे, बात बराबर ही है, यहाँ रहे है, x square जिसने जहाँ पर d, वहाँ पर क्या हो जाएगा, d plus 3 हो जाएगा, तो plus 3 minus 1, ऐसे भी आप कर सकते हैं यहाँ पर, तो यह d plus 2 का whole square हो जाएगा, यह भी एक तरीका है, ठीक है, आप जैसा चाहिए, वैसा आप कर सकते हैं, मैं इसको अटा रहा हूँ, अपन उपर वाले से ही कर रहे हैं, यह भी एक तरीका है, इससे भी आप इसको कर सकते हैं, तो यह भी एक तरीका हैं यहाँ पर हम क्या करेंगे, y is equal to यह आएगा, e की पावर 3x, x square, यह सुन यह आएगा, हमारे पास d square, 6d and 4, 2d क्या, तो यह सुन यह आएगा, हमारे पास 4d, यह सुन यह आएगा, हमारे पास 9, minus 6, तो यह हमारे पास होगा, 3 and plus 1, तो आई थिंग यह 4 हाएगा, हमारे पास, यह सुन क्या करें, अब हम जानते, सिर्फ इस x square का पी आई निकालना, तो यह सुन 4 को बहार निकाल दीजे, यह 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 आएगा, e की पावर 3x upon 4, तो यह आएगा, हमारे पास 1 plus d square plus 4d upon नीचे जाके 4 हो जाएगा, का inverse हो जाएगा, अब इसका expansion करेंगे, तो मैं आपको बोला था, कि यहाँ पर हमारे पास 2 formula होता है, 1 plus x का inverse, यह आता है, 1 minus x plus x square minus x cube, यह आता हमारे पास, उन एक होता हमारे पास, तो y is equal to हमारे पास यह आएगा, e की पावर 3x upon 4, यह आएगा 1 minus d square plus 4d upon 4 plus, चुकि alternate plus minus आएगा, plus minus है इसलिए upon 4 का whole square, इस type से हमारे पास इसकी term आएगी, और पीछे हमारे पास यह हो जाएगा, x square, right, इस सुने से x square को आप किती बार differentiate कर सकते हो, तो दो बार कर सकते हो, तो यहाँ पर d square तक की term काम की, बाकी term हमारे पास काम की नहीं है, y is equal to यह हमारे पास, e की पावर 3x upon 4, इस सुने यहाँ पर जो भी हमारे पास d square तक की term हो लिए लिजे, तो 1 minus, इस सुने 4d by 4, और minus अंदर जाएगा, तो फोर से फोर तो कैंसल हो, एक्चलि यह हो जाएगा, 16 d square upon 16, तो d square बचेगा, तो यह हमारे पास plus का d square हैगा, into x square हो जाएगा, इसको simplify करेंगे, तो e की पावर 3x upon 4 हो जाएगा, then 1 minus d, यह सुने यहापिका करेंगे, यह बचेगा हमारे पास, 3d square by 4, into x square, इसमें इस x square को multiply करेंगे, तो यह एक्चेगा, e की पावर 3x upon 4, जब x square को multiply करेंगे, तो इसमें इसका derivative हो जाएगा, 2x, इसका derivative करेंगे तो 2, और इसको cancel करेंगे, तो 3 by 2 हो जाएगा, then final answer होगा, हमारे पास, c a plus pi, और इस तरह से इस question को यहाँ पर solve करता है, so next question देखे, so सुन देखे next question, और हम इसके बारे में बात करेंगे, तो मैं कहना चाता हूँ, इसका c f, c f आप निकाल ले ना, please, मैं सीधा इसका pi बता रहाँ, so y is equal to e यहाएगा, e की पावर x, cos x divided by, d cube minus d square plus ka 3d plus ka 5, इस उन क्या करिया, आप e की पावर x को बहार निकाले, तो यह आएगा हमारे पास cos x, जहां पर भी d है, वहाँ पर d plus 1 का cube हो जाएगा, minus का d plus 1 का square, plus का 3, d plus 1 हो जाएगा, and plus का 5, इस उन यह हमारे पास इसकी value हैगी, जब इसको solve करिंगे, थोड़ा सा लंबा होगा, बट हो जाएगा, इस उन कॉस x है, इसका solve करिंगे दिया आएगा, आएगा हमारे पास, d cube plus 3d square, plus 3d, right, plus का 1, minus का d square, minus का 2d, minus का 1, plus का 3d, plus का 3, plus का 5, इस उन यह हमारे पास इसकी value हैगी, right, इस उन y is equal to e की power x, now, यह हमारे पास cos x, इस उन यहाँ पर हो जाएगा, यह d cube, अब देखो 3d square, में से d square गया, तो यह बचा हमारे पास 2d square, right, इस उन यहाँ पर हैगा, हमारे पास 3d, और 3d, 6d, 6d में से 2d गया, तो इस उन यह हो जाएगा, हमारे पास 4d, आप देखेंगे, इस उन 1, मैं से 1 गया, तो यह तो 8 बचेगा, हमारे पास, तो इस उन यह हमारे पास क्या होगा, इसका value हो जाएगा, अब कि अगरते देखर हैं, जबी हम cost का pi निकालते हैं, तो यह जो d cube है, इसको मैं और लिक्ता हूँ, से 1xD, में जो d cube है, इसको मैं लिक्ता हूँ, d cube को लिक्ता हूँ, अघी square into d, टाक ही कि हमारे पहले ठीख रहेगा, से 1y is equal to, तुम क्या करेंगे एकी पावर एक्स कॉस एक्स कप यहां पर भी इसकुर महांपे माइनस मन रख राइड आपने को सब्सक्राइब नहीं देखा तो आप आईटे पर जागे देख लिए इस उने माइनस में इसका डी हो जाएगा इस विन माइनस टू हो जाएगा प्लस का एकीप आउर एक्स एंड एन यह आएगा हमारे पास कॉस एक्स डिवाइड वैसिन 4D में से गया तो यह 3D हो जाएगा राइट एस तुन यहां पर क्या होगा 8 में से गया तो इच्छी हो जाएगा राइट इस तोन थोड़ा सिंपलिफाई कर लेते हैं यहां से 3 कॉमन आ रहा तो E की पावर X अपन 3 आ जाएगा और यह होगा हमारे पास कॉस एक्स अपन D प्लस 2 हो जाएगा एक काम करते हैं हम D माइनस 2 से उपर नीचे मल्टिप्लाइड डिवाइड कर लेते राइट जब यह ऐसा हो तो हम इस तरह से फॉलो करते हैं then Y is equal to यह आएगा हमारे पास E क पावर X अपन 3 और माइनस 1 माइनस 4 तो माइनस का 5 हो जाएगा और हम जानते डेरिवेटिव आफ कॉस एक्स क्या होता है सुन माइनस का साइन X होता है तो माइनस का साइन X माइनस का 2 कॉस एक्स अपन माइनस का 5 इस उन माइनस कामन निकाल के कैंसल कर दीजे तो यहार E की एक्स अपॉन यह 15 हो जाएगा और यह होगा साइन एक्स प्लस टू कॉस एक्स दिस इस दांसर एंड फाइनल आंसर आप जब निकालोगे तो उसके साथ इसके पी आई को जोड़के लिख दिजेगा यह आपका अंसर आएगा तो इस तरह से स्टैप के कोश्चन को मिया पर सब्सक्राइब तो इंगा निकालते हैं तो मुझे लगता बार बर बताने की ज़रूत नहीं है तो यह एम स्क्वार माइनस टू एम प्लस फोर और एम की वेल्यू निकाल देना राइट मैं सीधा इसका पी आई बता रहा हूं राइट सीएफ आप निकाल देना इसका पी न स्क्वार माइनस 2D प्लस 4 प्लस यहाएगा एक्स अपॉण दी स्क्वार माइनस का टूदी प्लस अफौर प्लस-फोर जाएगा रैड kijं जाएगा यहां पर सिधा रूल रूल आ जाएगा है जहां पर डी एवार तू रंंंग डी辑्ञ दीजे झाल तो यहां आएग एक पावर 2X अपोन 4 हो जागे एक फॉर से फॉर जागा है माइनस पॉर जागा एक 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 पावर एक पावर एक को बहान निकाल दीजे तो यहाएगा हमारे पास एक पावर 2X अपावर 2X अपावर 2X अपावर 4 प्लस इसको सिंप्लिफाई कर लेती थोड़ा सा राइट यहाएगा हमारे पास कॉस एक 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 पावर की नहीं है और उसमें भी सिर्फ डी पावर पावर 1 कामका है तो यहाँ यह दी स्कॉर भी हमारे किसी कामका नहीं है राइट तो यहाएगा हमारे पास स्कॉस एक्स अपाउन माइनस 1 प्लस 3 मतब 2 हो जाएगा बाद में लिप्टेंगे इस से यहाँ पर क्या सीदा सीदा हो रहा है तो यह आएगा हमारे पास 1 प्लस 4 and I think यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो यह आएगा 1 प्लस 2D अपन 4 तो यहाँ यह हमारे पास D by 2 हो जाएगा and X बाकी टम को हम नेग्लेट कर देंगे यह तो यह हमारे पास आएगा E की पावर 2X अपन 4 प्लस E की पावर X Cos X अपन 2 यह उन्हीं इस X को मल्टिप्लाई कर दीजे जब मल्टिप्लाई करेंगे तो यह यह दई ऑफ X अपन 2 हो जाएगा then Y is equal to E की पावर 2X अपन 4 and plus E की पावर X Cos X अपन 2 प्लस 1 by 4 and differentiation of this is 1 by 2, right? तो यह हमारे पास क्या आएगा? इसका आंसर आएगा और इस तरह से इस question को मिया पर solve करते हैं. तो सुनियार यह question आपके लिए comment box के लिए और मैं चाहता हूँ कि इसका answer आप मुझे comment box में दीजेए सुन D square plus 1 Y, XE की power 2 X और यहां पर 4 option दे रखें तो इसकार इसमें से कौन सा option आपके लिए सही है? प्लीज आप मुझे बताइए और इसको question को solve करने में आपको किता time लगा और यह concept आपको समझ में आया की नहीं है? प्लीज ज़रू बताइए थैंक यह सो फोलो कर सकते हैं इस question का अंसर जरूर दीजे तन्यवाद